स्टूडेंट आज हम करेंगे Exercise 13.1 का Question no. 8। तो सबसे पहले तो हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, from a solid cylinder whose height is 2.4 centimetre and diameter 1.4 centimetre. तो यहाँ तक क्वेश्चन कह रहा है कि एक सॉलिड सिलेंडर है जिसकी हाइट 2.4 सेंटीमीटर और डायमीटर 1.4 सेंटीमीटर है। इससे आगे क्वेश्चन कह रहा है कि a conical cavity of the same height and the same diameter is hollowed out. तो स्टूडेंट ये जो हमारे पास में सॉलिड सिलेंडर है इसमें से एक कॉनिकल कैविटी को बाहर निकाला गया है जो कि सेम हाइट और सेम डायमीटर का है, उसे हमने काट के बाहर निकाला है। Find the total surface area of the remaining solid to the nearest centimetre square. तो स्टूडेंट यहाँ पर कह रहा है कि जब सॉलिड सिलेंडर में से एक कॉनिकल शेप को काट के बाहर निकाला गया है तो जो रिमेनिंग सॉलिड उसके बाद में बचता है उसका हमें टोटल सरफेस एरिया यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो स्टूडेंट क्वेश्चन तो हमने पढ़ लिया, अब हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो मैंने यहाँ पे डायग्राम बनाया है उसके अकॉर्डिंग हम इस क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा था, तो स्टूडेंट देखो यहाँ पर कहा गया है कि एक सॉलिड सिलेंडर है जिसकी हाइट 2.4 सेंटीमीटर है और जो ये पूरा यहाँ से यहाँ तक का जो डायमीटर है वो 1.4 सेंटीमीटर है। तो ऊपर का और नीचे का डायमीटर तो सेम ही होता है, तो 1.4 सेंटीमीटर टॉप का भी है और जो 1.4 सेंटीमीटर है बॉटम का भी है। अब स्टूडेंट देखो, अब यहाँ पर हमें एक चीज़ समझनी होगी, इसने बोला है टोटल सरफेस एरिया निकालो रिमेनिंग सॉलिड का। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि यहाँ पर रिमेनिंग सॉलिड बचा क्या है। तो यहाँ पर हमारे पास में जो सिलेंडर है उसमें से एक कॉनिकल कैविटी को काट के बाहर निकाल लिया गया है। अब जो हमारे पास में रिमेनिंग सॉलिड बचा हुआ है उसका हमें total surface area find out करना है। तो हमें जब टोटल सरफेस एरिया हम फाइंड आउट करेंगे तो उसमें हम कौन-कौन से एरिया को ऐड करेंगे ताकि वो इस रिमेनिंग सॉलिड का टोटल सरफेस एरिया बन जाए। तो यहाँ पे स्टूडेंट हमें लेना होगा curved surface area of cylindrical part, plus करना होगा उसके अंदर curved surface area of conical part, और फिर मुझे प्लस करना होगा एरिया ऑफ बेस। जब मैं इन तीनों चीज़ों को ऐड कर दूंगा तो रिमेनिंग सॉलिड का total surface area find out हो जाएगा। अब स्टूडेंट देखो, आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने जो ये कॉनिकल पार्ट है ये तो काट के बाहर निकाल लिया, लेकिन मैंने उसमें ऐड क्यों किया। तो अब स्टूडेंट देखो, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, आप इसको ध्यान से समझना। मान लो कि ये जो रिमेनिंग सॉलिड है इसके ऊपर मुझे वाइट वॉश करना है, तो मैं वाइट वॉश जहाँ जहाँ पे करूँगा वो पूरा जो सरफेस एरिया होगा वो पूरा रिमेनिंग सॉलिड का जो टोटल सरफेस एरिया बन जाएगा। अब देखो स्टूडेंट, मुझे कहाँ कहाँ पे वाइट वॉश करना है। मुझे यहाँ पर जो आउटर एरिया है सिलेंड्रिकल पार्ट का, मैं वहाँ पे वाइट वॉश करूँगा। इसका जो बेस है मैं वहाँ पे वाइट वॉश करूँगा। तो दो चीज़ें तो आ गई, जो आउटर, जो आउटर सरफेस एरिया है सिलेंड्रिकल पार्ट का ये पूरा बन जाएगा curved surface area, area of base मैं नीचे भी वाइट वॉश करूँगा। अब क्योंकि यहाँ से ये जो हमने कॉनिकल पार्ट, जो कॉनिकल कैविटी है वो निकाल कर बाहर कर दिया, तो ये वाला जो हिस्सा है ये भी तो खाली हो जाएगा कॉन के शेप में ही। तो मैं यहाँ पर भी अंदर अंदर इसके वाइट वॉश करूँगा, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, बीच में से तो ये खाली है तो यहाँ पर करूँगा। तो हमारे पास में एक एरिया और ऐड होगा जो कि कॉनिकल पार्ट का एरिया है, क्योंकि मुझे यहाँ पर भी एक्स्ट्रा वाइट वॉश करना होगा। तो यहाँ पर ये वाला एरिया भी हमने, अ, हमें लेना होगा। तो ये बन गया हमारा curved surface area of cone. तो तीन चीज़ें हो गई स्टूडेंट, एक तो हो गया हमारे पास में Curved surface area of cylinder, area of base, और क्योंकि मुझे कॉन का भी जो ये हिस्सा है इसको भी वाइट वॉश करना होगा तो इसलिए CSA of cone. और जो हमारे पास में ये, अ, टॉप है ये यहाँ से हमारे पास में ओपन है, इसलिए इसका एरिया हमें यहाँ पर ऐड नहीं करना है। तो स्टूडेंट अब आपको समझ में आ गया होगा। अब हमें यहाँ पर टोटल सरफेस एरिया जो रिमेनिंग सॉलिड का निकालना है वो कैसे निकलेगा। हमें यहाँ पे CSA लेना है कॉनिकल पार्ट का, हमें यहाँ पे CSA लेना है, अ, सिलेंड्रिकल पार्ट का, और हमें प्लस करना है उसके अंदर एरिया ऑफ बेस। तीन चीज़ें ऐड करनी है, total surface area remaining solid का आ जाएगा। तो अब स्टूडेंट हम यहाँ पर इसका सॉल्यूशन करते हैं। अब जो जो हमें दिया हुआ है वो हम यहाँ पर लिख लेते हैं। हमें दिया हुआ है यहाँ पर height of, height of cylindrical and conical part, क्योंकि स्टूडेंट दोनों की हाइट यहाँ पर सेम है और हमारी जो हाइट है वो दे रखी है 2.4 सेंटीमीटर, दोनों की हाइट सेम है। जो हमारे पास में सिलेंडर है उसकी हाइट भी 2.4 सेंटीमीटर है, और जो इसमें से ये कोन काट कर बाहर निकाला गया है तो यहाँ पर जो ये हाइट है इसकी कॉनिकल जो कैविटी है उसकी जो हाइट है यहाँ पर वो हमारी 2.4 सेंटीमीटर ही है, और जो डायमीटर है वो भी दोनों के लिए सेम है, तो इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे diameter of cylindrical and conical part is equal to 1.4 centimetre. तो स्टूडेंट देखो आपको पता होगा कि हमें यहाँ पर डायमीटर नहीं, हमें जितने भी फॉर्मूले होते हैं उनके अंदर रेडियस की ज़रूरत होती है, तो हमें यहाँ पर रेडियस निकालना होगा और दोनों का रेडियस भी सेम निकलेगा क्योंकि दोनों का जो डायमीटर है वो सेम है। तो हम निकालेंगे radius of cylindrical and conical part. तो रेडियस क्या होगा स्टूडेंट, इसका आधा 1.4 अपॉन में 2, इट मीन्स 0.7 सेंटीमीटर। अब हमें यहाँ पर निकालना है रिमेनिंग सॉलिड का एरिया, तो हम यहाँ पर लिखते हैं एरिया ऑफ रिमेनिंग सॉलिड। तो ये होगा हमारे पास में C S A, C S A of cone plus CSA of cylinder plus area of base, area of base. तो स्टूडेंट यहाँ पर हम इनके फॉर्मूले लगा देते हैं सबके। CSA ऑफ कोन होता है student pi R L plus CSA of cylinder होता है two pi R H plus area of base होता है पाई आर स्क्वायर, क्योंकि स्टूडेंट जो ये बेस होता है वो सर्कुलर होता है और जो सर्कल का एरिया होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है। अब स्टूडेंट यहाँ पर हमें करना क्या होगा, अब हमें यहाँ पर पाई आर यहाँ पर भी है, पाई आर यहाँ पर भी है और पाई आर यहाँ पर भी है, तो यहाँ पर हमें ले लेना है कॉमन। पाई आर कॉमन आ गया तो यहाँ बचा L plus two H plus, अब यहाँ पर पाई आर कॉमन आ चुका है तो एक आर रह जाता है यहाँ पे, तो आर। अब स्टूडेंट यहाँ पर हमें ध्यान देने वाली बात यह है कि हमारे पास सारी वैल्यूज़ हैं लेकिन हमारे पास एल की वैल्यू नहीं है। एल क्या होता है, स्लैंट हाइट, जो कि जो ये कोन होता है, ये जो हाइट आपको दिख रही होगी तिरछी वाली जो हाइट है, इसे हम स्लैंट हाइट कहते हैं। तो हमें यहाँ पर एल निकालना होगा, तो मैं यहाँ पर आपको एल निकाल के दिखा देता हूँ। एल का फॉर्मूला इस तरीके से लगेगा, L square is equal to होगा एच स्क्वायर प्लस में आर स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगता है यहाँ पे। तो यहाँ आ जाएगा स्टूडेंट हमारा L square is equal to, तो हमारा जो एच स्क्वायर है वो क्या होगा, एच है हमारा 2.4 का स्क्वायर प्लस आर है हमारे पास में, आर है 0.7 का स्क्वायर। अब स्टूडेंट देखो इसको हम दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, 2.4 इंटू टू पॉइंट फोर, तो आएगा हमारा 5.76। जब हम 0.7 को 0.7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा हमारा 0.49। अब एल स्क्वायर आ गया हमारा 5.76 और प्लस 0.45 को जब हम जोड़ेंगे तो आएगा हमारा 6.25। अब स्टूडेंट देखो यहाँ पर आपका जो एल स्क्वायर है वो 6.25 आ गया है, हमें एल की वैल्यू चाहिए तो हम क्या करेंगे, इस वाले स्क्वायर को उधर लेके जाएंगे तो ये स्क्वायर रूट बन जाएगा 6.25। 6.25 का जो स्क्वायर रूट होता है वो होता है 2.5। तो स्टूडेंट हमारे पास एल की वैल्यू भी अब आ गई है, तो हम सारी वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट कर देते हैं। तो पाई की वैल्यू होगी 22 अपॉन में 7 इंटू आर की वैल्यू है 0.7, एल की वैल्यू हमने निकाल ली है 2.5 प्लस 2 इंटू एच, तो एच की वैल्यू है हमारे पास 2.4। अब स्टूडेंट हमारे पास प्लस आर करना है जो कि है 0.7। अब हम क्या करेंगे, इसको काटेंगे। देखो 7 को 0.7 से काटेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा 0.1। अब स्टूडेंट यहाँ पर हमारे पास अब आ गया 22 इंटू ज़ीरो पॉइंट वन, तो 0.1 में हम क्या करेंगे, यहाँ पॉइंट हटा देंगे और 10 लगा देंगे नीचे, क्योंकि देखो आपको पता होगा कि पॉइंट के बाद में 1 डिजिट है तो यहाँ पर 1 0 आ जाएगा। अगर पॉइंट के बाद 2 डिजिट होते तो 100 लगता, 3 डिजिट में 1000 लग जाता। तो अब यहाँ पर देखो क्या करेंगे हम 2.5 प्लस, अब हमें इसको मल्टीप्लाई करना है आपस में, तो आ जाएगा टू फोर जा एट पॉइंट टू टू जा फोर और प्लस हो गया 0.7। अब हमें क्या करना है स्टूडेंट, देखो अभी भी ये यहाँ पर जो है ना कट रहा है वैसे, लेकिन अभी हम यहाँ पे ऐसे ही लिखते हैं इसे 1 अपॉन में 10।
अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट, ये पूरा मल्टीप्लाई में आएगा, पहले ये जुड़ जाएगा फिर इसके मल्टीप्लाई में आ जाएगा। तो पूरा हम जोड़ते हैं 2.5, 4.8 और 0.7 को। तो मैं यहाँ पर आपको जोड़ के दिखा देता हूँ सबको। 2.5, 4.8 और 0.7, इन सबको हमें ऐड करना है। तो यहाँ पर आ जाएगा स्टूडेंट 7 और 8 15 और 5 कितना हो जाएगा 20, तो 0 पॉइंट यहाँ 2 लग जाएगा कैरी, तो 2 4 और हमारे पास आएगा 8। तो ये आ गया स्टूडेंट 8, 8.0 आ रहा है तो पॉइंट के बाद में हम 0 लगाते नहीं है। अब स्टूडेंट देखो हम क्या करेंगे, 22 को 1 से मल्टीप्लाई करना है, जो आएगा उसको 8 से मल्टीप्लाई करना है। तो 22 को 1 से करोगे तो 22 ही आएगा। 22 में अब 8 से मल्टीप्लाई करते हैं जरा हम, 22 में 8 से मल्टीप्लाई, 8 टू जा 16, कैरी 1, 8 टू जा 16, ये आ गया हमारे पास में 176 और अपॉन में क्या है 10। अब स्टूडेंट देखो आपको पता होगा कि नीचे हमारा जब ज़ीरो होता है तो इस ज़ीरो को हटाकर यहाँ पर हम पॉइंट लगा देंगे, ये ज़ीरो हट जाएगा। तो आ गया हमारा 17.6। अब क्योंकि इसमें बोला था कि नियरेस्ट सेंटीमीटर स्क्वायर में निकालना है तो नियरेस्ट सेंटीमीटर स्क्वायर में हम निकालेंगे। तो देखो स्टूडेंट यहाँ पर पॉइंट के बाद में 5 से बड़ी संख्या है तो हम इसको 18 लिख सकते हैं क्योंकि उसने नियरेस्ट बोला है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं area of remaining solid into nearest centimeter square is equal to 18 centimeter square। तो स्टूडेंट यही हमारा आंसर होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना। THANK YOU.